हेलो एवरीवन, आप लोग की अपने चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और इसको बनाने के लिए एक गैस भी जलाने की ज़रूरत नहीं है और आप पाँच मिनट में इसको बना के तैयार कर लेंगे और बस दो तीन सामान ही चाहिए इसको बनाने के लिए। इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी मिल्क पाउडर लिए हैं और मिल्क पाउडर मीठी होती है, इसलिए चीनी का मात्रा हम थोड़ा सा कम रखे हैं। आधा कटोरी मतलब तीन चार बड़े चम्मच चीनी है। और ये नारियल का बुरादा है जो मार्केट में बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा और इसको भी थोड़ा सा हम ग्राइंड कर लें ताकि मिठाई हमारी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी और काटने में भी आसान होगा। बस चीनी, नारियल का बुरादा और मिल्क पाउडर, बस तीन ही चीज़ चाहिए। और दूध से इसको ऐसे जैसे आटा का डो बनाते हैं वैसे इसको गूँथ के बना लेंगे, लेकिन दूध ध्यान से डालें, मेरे थोड़े ज़्यादा डल गए थे, थोड़ी सी चिपचिपी हो गए थे। और अगर चिपचिपी हो जाए तो पाँच मिनट के लिए आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं, फिर अच्छे हो जाएँगे। और ऐसे इसका डो बना लेंगे और फिर इसको दो पार्ट में हम कर लेंगे, क्योंकि आज हम दो कलर का मिठाई बना रहे हैं फ्रेंड, इसलिए इसको दो पार्ट में करें। अगर आप एक कलर का बनाएँ तो फिर कोई दिक्कत नहीं, आप एक कलर से ही रोल करके फिर कटिंग करके खा सकते हैं और बहुत टेस्टी मिठाई बन के आपकी तैयार होगी। और किसी भी त्यौहार पे आप बना सकते हैं, जिसको नहीं भी आता वो भी आसानी से बना लेगा और सच में बहुत टेस्टी मिठाई बनती है। ऐसे वाइट वाले पार्ट को मैं दो भाग में बांट के और बराबर बराबर रोल करके स्क्वायर में ऐसे करके रोल करके रख दूँगी। थोड़ा सा सेट होगा दोनों को ऐसे ही करके और रख दूँगी। फिर दूसरे वाले पार्ट में हम थोड़ा सा फूड कलर ऐड करेंगे और ये थोड़ा सा हम रेड फूड कलर इसमें डाले हैं, थोड़ा ज़्यादा हो गया, इसको अलग कर दे रहे हैं। और एक बार आप मिठाई बना के ट्राई करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे फूड कलर डाल के और इसको थोड़ा सा अच्छे से मिला लेंगे और फिर जैसे वाइट वाला रोल बनाए थे वैसे ही सेम ऐसे इसका भी रोल हम कर लेंगे। बस इतना ही काम है, कुछ दिक्कत ही नहीं है, बहुत आसानी से हमारी मिठाई बन के तैयार हो जाएगी। थोड़ी देर सेट होने के बाद इसको हम ऐसे सेट कर लेंगे और सेट करने के बाद एक वाइट वाला और एक ऑरेंज वाला दोनों रोल रखेंगे। फिर वाइट वाले रोल पे ऑरेंज वाला रो, रोल लगा देंगे और इधर वाइट वाला लगा देंगे। बस इतना ही काम है और ये बहुत ही टेस्टी आप मिठाई बना के तैयार करेंगे। कोई नहीं कहेगा कि आपने इसको घर पे बनाया है और बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई आपकी बन के तैयार हो जाएगी। और बस इसको थोड़ा चिप्स भी है, काटने में बहुत दिक्कत आएँगी, इसलिए इसको दो तीन घंटे के लिए हम फ्रीज़ में रख देंगे। आप बाहर भी पंखे के नीचे रख सकते हैं। दो तीन घंटे बाद मैं निकाली, मिठाई हमारी बहुत अच्छे से सेट हो चुका था और बस इसको देखिए कटिंग कर लेंगे और बहुत ही स्वाद मिठाई बनेगी। आप एक बार बना के ट्राई ज़रूर करें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए काटने पे पता चल रहा है बहुत ही टेस्टी आपकी मिठाई बन के तैयार होगी।
और रोल मिठाई बनाने में कोई दिक्कत ही नहीं आती है, एकदम स्वादिष्ट मिठाई हमारी बन के तैयार है। चलिए इसको हम सर्व करके दिखा दे रहे हैं। देख रहे हैं कितनी सुंदर, कितने टेस्टी। और इसको हम ख़रीदने जाएँगे तो चार पाँच सौ किलो रुपया मिलेगा, लेकिन घर में दो तीन सामान से ही बन के तैयार हो जाते हैं ये मिठाई। और बनाना इसको बहुत ही आसान है, आपको मात्र दो तीन सामान लगेंगे और पाँच मिनट में हमारी मिठाई बन के रेडी हो जाएगा। और बहुत अच्छी मिठाई आप बना के तैयार करोगे। Thank you guys.